Hello friends, welcome to our new video of Indiabulls Housing Finance Limited. तो friends, Indiabulls Housing Finance related एक बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट अपडेट है जो क्विकली इस वीडियो में हम शेयर करेंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिसके लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा फ्रेंड्स। एक सेकंड में सब्सक्राइब बटन हिट करना है और बेल आइकन दबाना है, लेकिन उसके बदले आपको टाइम टू टाइम सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहेंगे, जिसके चलते आपको अच्छा खासा मुनाफा भी होगा और आप मल्टीबैगर शेयर्स भी आइडेंटिफाई कर सकोगे। तो फ्रेंड्स, Indiabulls Housing Finance की अगर हम बात करेंगे तो ये शेयर भी काफ़ी अच्छे रिटर्न देने का पोटेंशियल रखता है, इसलिए हम इस वीडियो में इसको कवर कर रहे हैं। और क्या इसका बड़ा अपडेट है देख सकते हो आप मेरी स्क्रीन पे। Indiabulls Housing Finance opens public issue of bonds to raise 800 crore. तो ये 800 करोड़ जो है किस तरीके से रेस किए जाएँगे। In a statement the company said base issue size of rupees 100 crore with option to retain over subscription is up to 700 crore. और ये फंड जो रेस किया जा रहा है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। On Friday open the public issue bond to raise debt capital up to rupees 800। तो डेट कैपिटल के लिए ये डिसीजन जो है लिया जा रहा है और इसी की वजह से जो है हमें रिसेंटली इस शेयर में जो है तेजी भी देखने को मिल रही है। बहुत पहले ही जो है Indiabulls Housing Finance की तरफ से ये स्टेटमेंट भी आया था कि वो फंड रेस के प्लान के बारे में सोच रहे हैं। तो फ्रेंड्स, फिलहाल अगर हम share price देखेंगे, रिसेंटली हमें 81 रुपीस का लो इसने बनाता हुआ नजर आया था, जो कि लगभग जून मंथ के आसपास था। लेकिन वहाँ से आगे आप देख सकते हो हमें अभी ये 135 रुपीस पे ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो 1440 रुपीस का इसका ऑल टाइम हाई था, जो हमें रिसेंटली देखने को मिला था 2018 इस ईयर में। लेकिन उसके बाद जो है कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली, बीच में पैंडेमिक की वजह से भी हमें काफ़ी एग्रेसिव गिरावट देखने को मिली थी इस शेयर में। लेकिन वहाँ से ये जो है थोड़ा बहुत बाउंस करता हुआ हमें नजर आया है। बीच में इसने काफ़ी अच्छा उछाल भी दिया था, जहाँ पे ऑलमोस्ट 300 रुपीज़ के आसपास ये टच होके नीचे आया था। अभी अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स तो काफ़ी अट्रैक्टिव लेवल्स पे ये मिल रहा है। अगर हमें इसमें बाइंग का चांस मिलता है ये 100 के नियर बाय या 90 के नियर बाय, तो लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट हो सकता है। Indiabulls Housing Finance जो है फ्रेंड्स हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है, जिसकी डिमांड डेफिनेटली इंडियन मार्केट में कंटिन्यूसली होती रहती है, क्योंकि हाउस डिमांड जो है इंडिया में काफ़ी एग्रेसिव है आफ्टर पैंडेमिक, और आगे भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि हाउस से रिलेटेड जो डिमांड है ये काफ़ी अच्छी और अट्रैक्टिव रह सकती है। तो उसी सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है। रिसेंटली अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स इसके फाइनेंशियल स्टेटस की, तो पैंडेमिक में भी इसका फाइनेंशियल जो नेट इनकम था फ्रेंड्स 2020 में देख सकते हो, 21 में या 22 में निगेटिव नहीं था।
सारे ईयर्स में 1200 करोड़ के ऊपर का ही है। और अभी till the time 2023 fiscal year financial year के लिए 1182 के ऊपर तक का हमें एक्सपेक्ट जो है नेट इनकम नजर आ रहा है। यहाँ पे और एक अट्रैक्टिव चीज़ अगर हम देखेंगे तो काफ़ी एग्रेसिव और अच्छे जो डिविडेंड है वो प्रोवाइड करती है Indiabulls Housing Finance. फिलहाल इन्होंने 2022 के लिए अभी तक कोई डिविडेंड अनाउंस नहीं किया है, लेकिन नेट इनकम काफ़ी अच्छे है, तो शायद ना लास्ट ईयर की तरह लेकिन कुछ ना कुछ dividend Indiabulls Housing Finance offer कर सकता है। अगर नहीं कर सकता डाउन द लाइन कुछ ईयर्स में भी जो है और एक्सपेक्टेड प्रॉफिट के, प्रॉफिटेबिलिटी के बाद जो है ये लोग डिविडेंड ऑफर कर सकते हैं। तो काफ़ी अट्रैक्टिव डिविडेंड देता है Indiabulls Housing Finance और बाकी सारी चीज़ें जो है इसको स्ट्रांग बनाती है। रिसेंटली हमने देखा था, इसका भी अपडेट मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किया था कि प्रमोटर्स की होल्डिंग जो है ऑलमोस्ट 21.69 से गिर के 9.72 हो चुकी थी, जो हमें एक बड़ा प्रमोटर एग्जिट होता हुआ नजर आया था उसी के चलते था। लेकिन अपार्ट फ्रॉम दैट आप देख सकते हो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की जो होल्डिंग है वो काफ़ी एग्रेसिव है। यहाँ पे 25.05% का होल्डिंग जो है फॉरेन इंस्टीट्यूशन जो है यहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने भी रिसेंटली इसको घटाया है 33.61 से ये गिर के 25% पे आ चुका है, लेकिन वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। तो आने से वाले समय में अगर ये डेट लोन का जो यहाँ पे फंड रेस का प्लान है वो अगर अच्छे से एग्जीक्यूट होता है और जो डिमांड है हाउसिंग की वो अगर इंडिया में बढ़ती जाती है, अच्छे खासे नेट इनकम जनरेट करता है अगर इंडिया हाउसिंग फाइनेंस, तो डेफिनेटली हमें फिर से अच्छे डिविडेंड देखने को मिल सकेंगे इस शेयर में और अच्छे खासे प्राइजेस भी जो है वो टच होते हुए नजर आएगी। तो आपके वॉच लिस्ट में अगर ये शेयर नहीं है तो प्लीज़ ऐड कीजिए। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो डेफिनेटली एक अच्छी खासी गिरावट में आप स्क्वायर ऑफ भी कर सकते हो। लेकिन प्लीज़ फ्रेंड्स आप खुद का भी एनालिसिस कीजिए और उसके बेसिस पे ये डिसीजन लीजिए, ना कि यहाँ पे मैं जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ उसके बेसिस पे आप मेरी information definitely as a reference ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं बाय या सेल का कोई भी डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं करता हूँ। Thank you for watching this video and please don't forget to subscribe our channel.